वर्ष 1992 में अजमेर के खादिमों और पूर्व कांग्रेस नेता नफीस चिश्ती द्वारा सैकड़ों हिंदू लड़कियों का शोषण और क्रूर गैंगरेप किया गया था। इस भयावह घटना के 32 वर्षों बाद अजमेर में पोस्को कोर्ट ने इस मामले में नफीस चिश्ती, नसीम उर्फ टार्ज़न, सलीम चिश्ती, सुहैल गनी और सैयद जमीम हुसैन को दोषी ठहराते हुए ऐतिहासिक फैसला सुनाया है। डॉक्टर सुरेंद्र जैन ने कहा कि विश्व हिंदू परिषद अजमेर रेप कांड में आए इस ऐतिहासिक निर्णय का स्वागत करते हुए मांग करते कि मामले की गंभीरता को देखते हुए सभी आरोपियों को सिर्फ कारावास नहीं अपितु फांसी दी जाए।
बत्तीस साल पहले अजमेर के अंदर सैकड़ों हिंदू लड़कियों के साथ ब्लैकमेल करके बलात्कार करने की घटना हुई। वे बलात्कारी दरगाह शरीफ के साथ जुड़े हैं, खादिम परिवार से जुड़े हैं और कांग्रेस के साथ भी जुड़े हैं। उन्होंने जिस प्रकार की एक दुर्दांत अपराध किया था, ये सजा पर्याप्त नहीं है। सैकड़ों हिंदू लड़कियों ने बत्तीस साल से जो पीड़ा सही है, उनको न्याय तभी मिलेगा जब इनको फांसी की सजा होगी। हम राज्य सरकार से अपील करते हैं, वे उच्च न्यायालय में जाएँ, अपील करें इसके विरोध में और उनको फांसी की सजा दिलवाएँ। अजमेर की दरगाह शरीफ का इतिहास बहुत विवादास्पद रहा है, हिंदू विरोधी रहा है, राष्ट्र विरोधी रहा है। वहीं के एक चिश्ती ने सरतन से जुदा के नारे लगाए थे, जिसका परिणाम निकला कन्हैया की हत्या हो गई, उसका सर काट दिया गया। वहीं के एक चिश्ती ने हिंदुओं के आर्थिक बहिष्कार का भी फतवा जारी किया था। वो आर्थिक बहिष्कार करें, वहाँ हिंदू लड़कियों के साथ बलात्कार के षड्यंत्र रचे जाएँ, उनको सहारा मिले, वो सरतन से जुदा के नारे लगाएँ और हिंदू ही वहाँ पर जाएँ। हम हिंदू समाज से अपील करते हैं, उस दरगाह का बहिष्कार होना चाहिए, वहाँ हिंदुओं को जाना बंद करना चाहिए, हमारे ही पैसे से हम पर अत्याचार किए जाएँ, जिम्मेदारी हिंदू समाज की बनती है, वो ऐसा ना हो। दुर्भाग्य से इन बलात्कारियों के संबंध कांग्रेस से भी जुड़े हुए हैं, ये उनके पदाधिकारी रहे। कांग्रेस का और जेहादियों का रिश्ता कितना पुराना है ये पूरी दुनिया जानती है, लेकिन उसका यह स्वरूप बन जाएगा ये किसी ने सोचा भी नहीं था। एक लंबी सूची है इस बात के लिए जहां बलात्कारियों का संबंध, जिहादियों का संबंध कांग्रेस के साथ मिलता है और वो उनके नेता या उनके खड़े किए गए वकील इनको बचाने के लिए आते हैं। इस षड्यंत्र का और दरगाह शरीफ में किए जाने वाले अपराधों का और चिश्ती के इतिहास का पर्दाफाश होना चाहिए। समाज के सामने ये तथ्य आने चाहिए और विश्व हिंदू परिषद बहुत शीघ्र इन तथ्यों को सामने लाएगी।